हे गाइस अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करता हूँ अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे और मस्त होंगे। तो गाइस आज का व्लॉग स्टार्ट करते हैं अभी से। और आज दिन भर व्लॉग नहीं बनाया है, अभी मगरिब का टाइम है, अभी स्टार्ट कर रहा हूँ। नमाज़ वमाज़ पढ़ ली है, अभी बैठा हूँ जस्ट थोड़ी देर आराम करने के लिए। मैंने सोचा लाओ व्लॉग तो स्टार्ट कर दिया जाए, क्योंकि व्लॉग तो डालना है मुझे बहुत ज़रूरी। daily vlog मुझे देना है, डेली अपडेट देना है आप लोगों को, तो इसीलिए अभी से स्टार्ट करते हैं। और कल तो गाइस हमारी छुट्टी थी, कल का व्लॉग आप लोगों ने देखा ही होगा, कैसा रहा कमेंट में ज़रूर बताइएगा। और बहुत से लोगों की मैंने वो क्या नाम है, मैंने वो सऊदी अरब वाली वीडियो डाली ना कि सऊदी अरब आना चाहते हो, यहाँ पे काम कैसा है, तो बहुत से लोगों को उस पर कमेंट आ रहा है कि जो है कौन सा काम अच्छा है, कितनी सैलरी है उसमें, क्या है। तो उस वीडियो को बहुत से लोग बहुत ज़्यादा पसंद कर रहे हो आप लोग, इसके लिए बहुत बहुत शुक्रिया, thank you आप लोगों का कि आप लोगों का रिस्पांस आ रहा है हमारी वीडियो पर, बहुत बहुत शुक्रिया। क्योंकि मुझे जहाँ तक मुझे मालूम है, यहाँ पर मैं इतने साल से हूँ, सात साल से, मेरा जो एक्सपीरियंस है, मेरा सब कुछ है, वो सब कुछ मैं आप लोगों के साथ में शेयर कर रहा हूँ। कैसे यहाँ पे काम करना है, क्या ड्यूटी रहती है, कैसे काम करवाते हैं ये लोग, सारा अपडेट मैं आप लोगों को देता हूँ। तो उस वीडियो पर बहुत ज़्यादा आप लोगों का सपोर्ट आया है, बहुत बहुत शुक्रिया आप लोगों का, थैंक यू वेरी मच। और आप लोगों से बस यही रिक्वेस्ट है कि हमारे चैनल पर रेगुलर बने रहो और हमारी वीडियोस को लाइक करो और भी अच्छे से कमेंट करो, और भी आप लोगों को जो भी इन्फॉर्मेशन चाहिए सऊदी अरब के बारे में, तो मुझे जहाँ तक भी मुझे मालूम होगा मैं आप लोगों को ज़रूर मैं बताऊँगा। सो प्लीज़ आप लोग कमेंट कर कर के आप लोग मुझसे पूछ सकते हैं और मुझसे कहिए कि मैं किस टाइप की वीडियो बनाऊँ, तो मैं उसी टाइप की मैं वीडियोस आप लोगों के लिए बनाऊँगा। एक भाई का कमेंट आया था उसमें कि इलेक्ट्रिक का काम जो है उसमें सैलरी क्या है, उसका काम कैसे मिलेगा। तो मैंने उनसे कहा कि भाई अगर आपके पास इलेक्ट्रिक का सर्टिफिकेट है, ये सब बड़े बड़े प्रोफेशनल सब जॉब हैं, बड़े बड़े जॉब हैं, तो इसमें आप लोगों को ज़रूरी है कि आप लोगों के पास सर्टिफिकेट होना चाहिए। बिना सर्टिफिकेट के तो बहुत मुश्किल है, कंपनियों में नहीं होगा। बाहर आप लोग काम कर सकते हैं बिना सर्टिफिकेट के, जैसे कि किसी और आपका कफ़ील कोई और होगा। मैंने आप लोगों को बताया भी था कि आप लोग अपना कफ़ील भी रख सकते हैं, इसके आप इसके लिए आप लोगों को उसको साल में पाँच हज़ार, चार हज़ार, छः हज़ार जो भी वो मांगता है, मैंने जहाँ तक सुना है मुझे मालूम है कि पाँच हज़ार, साढ़े पाँच हज़ार लगता है। ये आप लोगों को साल का देना रहता है। उसके बाद वो आप लोगों को छोड़ देता है कि आप लोग अब जाइए अपना काम करिए, बस मुझे इतना साल में चाहिए।
तो मैंने उनसे बताया कि सर्टिफिकेट अगर आप, आप लोगों के पास आपके पास है तो आप लोग कंपनी में आप कर सकते हैं काम, वरना आप लोगों को ऐसे ही बाहर का आप लोगों को अपना कफ़ील ढूंढना होगा, वही कफ़ील आप लोगों से आप लोगों को उसी के करना होगा और उसी के साथ में आप लोगों को एग्रीमेंट करना होगा कि हाँ ये ऐसे से ऐसा करेंगे, हम काम ये करेंगे, ठीक है। तो उसकी वजह से आप लोग बाहर आप लोग काम कर सकते हैं फिर आराम से, लेकिन कंपनी वगैरह में आप लोगों को जॉब नहीं मिलेगी, उसके लिए सर्टिफिकेट मांगते हैं जो कि ज़रूरी है, लाजिम है। और कुछ भाई का कमेंट आया था कि टेलर का वीज़ा हो, तो टेलर में ही भाई यही होता है कि टेलर में सर्टिफिकेट की ज़रूरत नहीं है। उसमें भी ये होता है कोई कंपनियां डायरेक्ट वीज़ा निकालती हैं, डायरेक्ट आप लोग उस कंपनी में जा सकते हो, काम कर सकते हो। और कुछ आ, उसमें भी ये होता है कि आप लोग अपना सऊदी रख सकते हो। जी हाँ, उसमें भी ये होता है। बहुत से यहाँ पे है काम। एक तो कंपनी खुद आप लोग कंपनी में आप लोग खुद काम करोगे, कंपनी सब कुछ बना के देगी। दूसरा आप होता है कि आप अपना सऊदी रख सक रख करके उसके बाद आप अपना बाहर काम कर सकते हैं। तो टेलरिंग में यही होता है कि ये दुकान आप लोगों को दे दी जाएगी, सऊदी दे देगा और आप लोग उसमें काम करेंगे, जो भी प्रॉफिट हो आप उस पर सैलरी पे भी रह, रह सकते हैं और फिफ्टी फिफ्टी भी वो कर सकता है आपके साथ में, और एग्रीमेंट ये भी हो ये भी हो सकता है, लेकिन उसमें आप लोगों को आप लोगों का पैसा लगेगा। जी हाँ, अगर आप लोग अपनी दुकान करोगे तो उसमें आप लोगों का सारा पैसा लगेगा, नाम उसी का ही रहेगा, लेकिन पैसा आप लोगों का लगेगा। प्रॉफिट जो होगा वो आपके और उसके बीच में क्या तय होता है वो प्रॉफिट वो भी वो भी लेगा और आप भी रखोगे। तो उसमें बहुत लंबा प्रोसेस है, उसके लिए वीडियो मैं फिर कभी बना दूंगा। ये नॉर्मल मैं जॉब की बात कर रहा हूँ, उसके लिए आप लोगों को अपना कफ़ील ढूंढ करके उसको देना होगा साल में जो भी, फिर आप लोग बाहर कहीं भी काम कर सकते हैं। उसमें अच्छी आमदनी होती है। खैर पाँच हज़ार, छः हज़ार, चार हज़ार ऐसे आदमी काम कर लेता है, उसमें कमा लेता है। और कुछ भाई लोग जो आते हैं, कंपनी जो होती है सप्लाई कंपनी, उससे जो लोग आते हैं, सप्लाई कंपनी में क्या होता है कि यहाँ की जो बड़ी बड़ी कंपनियाँ जैसे नून हो गया, फॉर एग्ज़ाम्पल नून, अमेज़ोन और भी बड़ी बड़ी कंपनियाँ या छोटे लोग जो भी होते हैं, उनको बंदे चाहिए होते हैं दो ढाई सौ बंदे। तो वो लोग क्या करते हैं कि वीज़ा निकाल के वो सप्लाई कंपनी को दे देते हैं और supply company India, Bangladesh, Pakistan, जहाँ से भी उनको आदमी की ज़रूरत होती है, जो आदमी चाहिए होते हैं उस कंपनी वालों को, तो वहाँ से वो लोग आदमी इकट्ठा मंगवा लेते हैं दो ढाई सौ। उसके बाद जहाँ जहाँ उन्हें भेजना होता है वहाँ वहाँ भेज देते हैं और वहाँ पे कुछ आदमी सेट हो जाते हैं, काम करते रहते हैं, कुछ नहीं होते हैं कि किसी को काम समझ में नहीं आता है तो कोई मालिक को आदमी नहीं समझ में आता है, हाँ, तो उसको जिसको आदमी पसंद पसंद नहीं आता है जिस मालिक को, वो आदमी को को जो है वापस भेज देता है सप्लाई कंपनी। फिर सप्लाई कंपनी वाले उसको कहीं और भेजते हैंगे, इस तरीके से वहाँ पे होता है। वहाँ पे एक परमानेंट नहीं होता है कि आप लोग इस काम में आए हो तो आप लोगों को यही काम कराया जाएगा। वो सप्लाई कंपनी की तरफ से आप लोग रहते हैं, उसमें जहाँ सप्लाई कंपनी वाले भेजेंगे वहीं आप लोगों को काम करना है। सप्लाई कंपनी का यही रूल होता है। और जो लोग सेट हो जाते हैं वो अपना आराम से करते रहते हैं, जहाँ जाते हैं नई जगह पर वहाँ कफ़ाला ट्रांसफ़र हो जाता है उनका, कफ़ाला जिसको बोलते हैं अरबी में, ट्रांसफ़र हो जाता है, वहाँ वो लोग काम करते रहते हैं आराम से, उसी कंपनी के फिर वो लोग हो जाते हैं। लेकिन सप्लाई कंपनी में जब आते हैं तब उनका कहीं पर भी कफ़ाला या कहीं परमानेंट जॉब के लिए वो नहीं रहते हैं। वो सप्लाई कंपनी में आते हैं, बस वहीं रहेंगे, सोएंगे, सप्लाई कंपनी वाले खुद खाना पीना सब कुछ देंगे। ज़्यादा दिन नहीं रखते, मुश्किल से हफ्ता दस दिन, उसके बाद वो लोग जगह जगह भेज देते हैं जहाँ जहाँ आदमी की ज़रूरत रहती है कि। तो मेरी आप लोगों से बस यही रिक्वेस्ट है कि आप लोग अगर आइएगा सऊदी अरब तो आप लोगों का वीज़ा और जिस काम में आप लोग आ रहे हो डायरेक्ट उसी कंपनी में आइएगा, तभी आप लोगों का फ़ायदा होगा। ये सप्लाई वप्लाई के चक्कर में मत पड़िएगा, वरना आप लोग परेशान हो जाओगे। पैसा ही बहुत ज़्यादा लगता है, परमानेंट कहीं एक ये भी नहीं रहेगी हाँ इस काम में वो बोल रहा है तो इसी काम में भेजेगा, ऐसा कुछ नहीं होता है। ठीक है, तो सप्लाई कंपनी में आप लोगों को नहीं बोलूँगा कि आप लोग वहाँ पर आए। कुछ सप्लाई कंपनियाँ होती हैं वो अच्छी होती हैंगी, तो उनके बारे में आप लोग पहले जान लीजिएगा, पूरी डिटेल उनके बारे में निकाल लीजिएगा कि हाँ यहाँ इस कंपनी से बंदे गए हैं तो जहाँ पे बोला था वहीं जगह पर गए हैंगे, तो आप लोग छानबीन कर लीजिएगा, उसके बाद ही सप्लाई कंपनी में जाइएगा। वरना आप लोग जैसे डायरेक्ट जिस जगह आप लोगों को काम करने के लिए जाना है वहीं का ही आप लोग डायरेक्ट वीज़ा पकड़िएगा। उसमें खुद ही आप लोगों के वीज़ा स्टैम्प में ही होगा दुकान का नाम, जिस शरीका जिस मुअस्ससा, दुकान का नाम तो नहीं होगा क्योंकि नाम यहाँ पे कुछ और होता है, और जो वीज़े पर जो मेन जिससे रजिस्ट्रेशन होता है जिस दुकान से, वो नाम दूसरा होता है। वो नाम दुकान के बोर्ड पर नहीं लिखा होगा, या लिखा भी होगा तो बहुत छोटा सा नीचे लिखा रहता है, मुअस्ससा जिसको बोलते हैं वो नीचे लिखा रहेगा, वही आपके वीज़े में भी स्टैंप रहेगा सबसे नीचे। ठीक है, तो वो आप लोग देख करके आइएगा उससे, ताकि और पूछवा भी लीजिएगा यहाँ पर अगर आप लोगों के मिलने वाले हो कि हाँ ये वीज़ा है, ये मेरा नीचे वीज़े में नीचे मेरे ये स्टैंप हैगा दुकान का नाम, आप लोग पता करो कि हाँ ये यहाँ पर है, रियल है या फेक है, तो ये सब आप लोग पता कर लीजिएगा, उसके बाद ही आइएगा। मैं आप लोगों को इसीलिए मैं ये सजेस्ट कर रहा हूँ आप लोगों से, प्लीज़ हाँ आप लोग फंसिए नहीं, बस मैं ये चाहता हूँ कि आप लोग फंसे नहीं, आप लोगों का कोई नुकसान ना हो बस।
वैसे मेरा तो सजेशन यही रहेगा कि आप लोग डायरेक्ट आओ, जिस कंपनी में आप लोग आ रहे हो, जिस दुकान में आप लोग आ रहे हो, जिस होटल में आ रहे हो, प्लीज़ डायरेक्ट आओ, ठीक है, डायरेक्ट आओ। ये ना हो कि पहले यहाँ जाओ, पहले यहाँ जाना, उसके बाद वो लोग वहाँ से वहाँ भेजेंगे, ये सब के चक्कर में ना पड़ो भाई, परेशान हो गए बिला वजह, टेंशन रहेगी आप लोगों को। तो जहाँ आ रहे हो वहाँ पर डायरेक्ट आओ, पता करवा लो। यहाँ पे आप लोगों के कोई भी मिलने वाले हों उन लोगों से आप लोग पता करवा लो कि हाँ ये ऐसा है, हमारा वीज़ा ऐसा है, इस इस चीज़ का है, ये दुकान है वहाँ पर या नहीं है, ये सब आप लोग पता करवा लो, उसके बाद ही आओ, ठीक है। तो गाइज़ यही थी आज की इन्फॉर्मेशन, मैंने आप लोगों को दे दी और आज का व्लॉग यहीं पे ख़त्म करते हैं। मिलते हैं फिर नेक्स्ट व्लॉग में, तब तक के लिए आप लोग अपना ख्याल रखना और खुश रहना। अल्लाह हाफिज़।